All right, today we are going to start series of lecture on the topic that is anatomy and physiology of the respiratory system. आज का हमारा जो टॉपिक है वो anatomy of respiratory system को कवर करेगा। तो जैसे कि हमें पता है कि हमारा जो respiratory system है, सांस लेने की जो प्रणाली है, सिस्टम है, इसका मेन फंक्शन है बाहर से एनवायरनमेंट से एयर लेके उसको हमारी बॉडी में lungs के थ्रू, alveoli के थ्रू जो है डिस्ट्रीब्यूट करने का काम जो है वो respiratory system करता है, ये हमें पता है। इसके अलावा इसका जो फ्रेंड है, यस, इसका जो फ्रेंड है, यहाँ पे ध्यान देने वाली बात ये है कि नेचर ने, भगवान ने, गॉड ने यहाँ पे हार्ट क्यों लगाया है in the thoracic cavity. Chest में हार्ट का होना क्यों ऐसा डिज़ाइन है? Because both respiratory and cardiovascular system work in hand to hand. जैसे ही ब्लड हार्ट के राइट वेंट्रिकल से पंप होता है तो वो सीधा फिल्टरेशन के लिए, गैस एक्सचेंज के लिए respiratory system में पंप कर दिया जाता है। सो, हमने अभी तक देखा, समझा कि cardiovascular system and respiratory system जो हैं both work together to provide the normal, uh, we can say oxygen level and to remove the most we can say the bad waste of the body. सब, uh, कई तरह के हमारी बॉडी जो है वेस्ट बनाती है, उनमें से एक वेस्ट है हमारी कार्बन डाइऑक्साइड। उसको बाहर निकालने का काम जो है वो respiratory system with the help of cardiovascular system and alveoli जो है वो करता है। और lungs के एंड पॉइंट, bronchi के एंड पॉइंट पे प्रेजेंट है हमारी that is alveoli, जो कि गैस एक्सचेंज सेंटर है। और इस alveoli में प्रेजेंट होता है हमारा सर्फेक्टेंट, जो कि सरफेस टेंशन को कम करता हुआ alveoli को एक्सपेंड करके रखने का काम करता है। तो अल्टीमेट हमने देखा कि हमारे जो इस मामले में, इसके मामले में, respiratory system के मामले में जो पॉइंट है that is alveoli, और कार्डियोवास्कुलर सिस्टम इसके साथ जो है वो पंप जो है वो करता है। Now we will discuss about the structural plan. Structural plan जो है हमारा, respiratory system का वो कैसा है। तो for the study purpose respiratory system को अपर respiratory system, जिसमें हमारा nose, oral cavity, please note it down, in the upper respiratory tract, upper respiratory system we include nose, oral cavity, uh, larynx and pharynx. Larynx and pharynx जो हैं, नोज जो है ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट बनाता है। And in the lower respiratory tract include, we include for the study purpose that is our trachea and lungs. Accessory organs भी इसमें इंक्लूड होते हैं, जैसे कि diaphragm, diaphragm, हमारे lungs, trachea, रिब केज, वो जो हमारी रिब्स हैं, 12 पेयर ऑफ रिब्स हैं, इसके आगे प्रेजेंट हैं, इनको बोला जाता है lower respiratory tract. Why Professor Sanjeev is focusing on this? Because, because in the BSc nursing second year and BSc nursing third year, आप लोग जो हैं वो स्टडी करेंगे disorders of upper respiratory tract and disorder of lower respiratory tract. तो बेसिक, uh, knowledge में आपको ये पता होना जरूरी है कि what is included in the upper respiratory tract and what is included in the lower respiratory tract. तो इसमें रिब केज, diaphragm जो हैं वो भी कंसिडर किए जाते हैं। तो नेचर ने ये हमारा जो respiratory system है वो क्यों लगाया है? Because there are millions of cells in our body जो कि कॉन्टिन्यूसली काम कर रहे हैं। एज we know, जैसे कि हमने पढ़ा था, ठीक है जी, कि हमारे जो सेल्स हैं they require continuous supply of oxygen and removal of carbon, yes please, dioxide. तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलनी चाहिए, ऑक्सीजन अंदर आनी चाहिए, और आता हुआ जो यहाँ पे ब्लड है, हमारा सर्कुलेशन होता हुआ ब्लड है, वो हमारे सेल्स को micro capillaries, micro blood vessels की हेल्प के साथ जो है वो न्यूट्रिशन भी दे रहा है और हार्मोन्स भी कैरी कर रहा है। Nutrition, hormones, oxygen and removal of waste product. ठीक है जी। तो सेल्स जो हैं किसी भी ऑर्गन के वो कंटिन्यूअसली वेस्ट प्रोडक्ट बना रहे हैं और उनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो वेस्ट है that required to be removed immediately, because उसका अगर बॉडी में वो वेस्ट प्रेजेंट रहा तो जो है हमारी, अ, ब्लड में एल्कलोसिस एंड एसिडोसिस इम्बैलेंस जो है वो क्रिएट हो सकते हैं। ठीक है जी, ब्लड की एसिडिटी के ऊपर असर पड़ सकता है, एल्कलाइन के ऊपर असर पड़ सकता है, बफर सिस्टम डिस्टर्ब हो सकता है। That waste is carbon dioxide. Carbon dioxide जो है सेल्स, बिलियंस ऑफ सेल्स जो हैं वो लगातार बना रहे हैं और इस सेल्स के द्वारा, इन सेल्स के द्वारा जो ये कार्बन डाइऑक्साइड बनाई जाती है, this process is called, please note it down, cellular respiration. This process is called cellular respiration. तो हमारे सेल्स, हम नहीं सांस ले रहे, ये भी एक कंसेप्ट सही है, बट असल में हमारे बिलियंस ऑफ सेल्स आर रेस्पिरेटिंग जो है वो ले रहे हैं ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो एमिट कर रहे हैं। तो हमने देखा कि कार्बन डाइऑक्साइड बॉडी के लिए डेंजरस है and it, it require continuous removal of the waste that is carbon dioxide and cells require immediate supply of the oxygen, nutrition, water and other hormones जो हैं सेल्स को चाहिए वो यहाँ पे सप्लाई किए जाते हैं। So in the next video we will discuss in detail about the upper respiratory system first, then about the, uh, lower respiratory system. यहाँ तक कि सभी को क्लियर है? Anybody having any doubt till now? Upper, uh, respiratory system, lower respiratory system, and now in the next video we will discuss under the respiratory system, that is our nose. Nose के बारे में हम जो है डिटेल में डिस्कशन करेंगे। So stay, uh, till the next video. In the next video we will discuss about the nose.